Good evening all of you. I Namit Kumari welcome you all on my channel Commerce Hurricanes. जैसा कि आप जानते हैं कि हम marketing mix वाला टॉपिक कर रहे थे, जिसमें हम ऑलरेडी कर चुके हैं कि marketing mix kya hota hai, प्रोडक्ट एंड उसके एट्रीब्यूट्स क्या होते हैं। आज हम पढ़ेंगे product mix के बारे में, ठीक है। तो product mix kya hota hai कि जब आप एक प्रोडक्ट को डेवलप करते हो तो उसको डेवलप करने के बाद उस टाइम पर जितनी भी एक्टिविटीज़ आपने परफॉर्म की हैं वो सभी एक्टिविटीज़ को जब आप कंबाइन कर लेते हो वो product mix बन जाता है, ठीक है। अब product mix यानी प्रोडक्ट को बनाने के टाइम आपने जो जो काम किया उन सभी को हम कुछ एलिमेंट्स में बांट देते हैं, जिसमें पहला एलिमेंट आता है branding. यानी कि जब आप प्रोडक्ट बना रहे हो तो उस टाइम आपको किस चीज़ का ध्यान रखना है, branding का। अब branding kya hota hai? Branding एक ऐसा प्रोसेस है जिसके ज़रिए आप अपने प्रोडक्ट के लिए एक अलग नाम सोचते हैं। अलग नाम क्यों सोचते हैं? ताकि उसको बाकियों के प्रोडक्ट से डिफ्रेंशिएट किया जा सके, क्योंकि मार्केट में ऑलरेडी बहुत सारे प्रोडक्ट हैं, तो हमारे प्रोडक्ट को उनसे अलग करने के लिए हमें उसे एक अलग नाम देना पड़ेगा और उसी चीज़ को हम branding कहते हैं, ठीक है। तो ब्रांड आप समझ ही गए हो क्या है। प्रोडक्ट को एक अलग आइडेंटिफिकेशन जो आपने दी है वो आपका ब्रांड है। It can be word, it can be symbol, ये कोई लेटर भी हो सकता है या कोई इमेज भी हो सकती है या इन सबका कॉम्बिनेशन भी हो सकता है, उसे हम ब्रांड कहते हैं, ठीक है। अब आता है कि ब्रांड नेम क्या होता है। देखिए आप सभी ने देखा होगा कि प्यूमा के टी शर्ट्स के ऊपर एक लेपर्ड बना होता है, है ना। तो ब्रांड नेम का मतलब पता है क्या होगा कि ब्रांड के अंदर का वो हिस्सा जिसे आप पढ़ सकते हैं और आप बोल भी सकते हैं, जो कि अटरेबल होता है। जैसे कि इसमें आप प्यूमा पढ़ सकते हो, आप बोल सकते हो, तो ये ब्रांड नेम हो गया, ठीक है। नेक्स्ट आता है ब्रांड मार्क किसे कहते हैं। देखिए ब्रांड मार्क क्या होगा, मार्क का मतलब निशान या पहचान, कोई चिन्ह। इसमें ये जो लेपर्ड बना हुआ है, इस लेपर्ड को देखते ही आपको पता चल जाता है कि ये किसका प्रोडक्ट है, ये प्यूमा का प्रोडक्ट है, ठीक है। तो ये चिन्ह जो बना है ये मार्क है। इसी तरह फेविकोल के ऊपर आपने एलिफेंट देखे होंगे दो अलग-अलग डायरेक्शन में जाते हुए, उसको देखते ही आपको पता चलता है कि ये फेविकोल का प्रोडक्ट है। क्लियर हो गया। अब सिंपल सी बात है, ये अकेला अगर देखा जाए तो ब्रांड मार्क है, इस अकेले की बात की जाए तो ये ब्रांड नेम है। अगर इन दोनों को कंबाइन कर दिया जाए, मतलब इन दोनों को कंबाइन करके हम बोले तो ये ब्रांड है, ठीक है, क्योंकि यहाँ कॉम्बिनेशन हो गया लेटर का एंड सिंबल का, ठीक है जी। अब ट्रेडमार्क क्या होता है? देखिए ट्रेडमार्क क्या होता है कि हम जब अपने ब्रांड के नेम को ट्रेडमार्क एक्ट के अंदर रजिस्टर करवा लेते हैं तो वो हमारा ट्रेडमार्क बन जाता है, ठीक है। ट्रेडमार्क रजिस्टर एक्ट क्या होता है ये मैं फिर कभी बताऊंगी क्योंकि वो थोड़ा लेंदी प्रोसेस है।
अब हम आगे चलते हैं कि अगर आप अपने प्रोडक्ट के लिए एक अच्छा सा नाम डिसाइड करना चाहते हो तो आपको क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखनी होंगी, जो कि सबसे मुश्किल काम है। ये तो वही बात हो गई जैसे घर में एक बच्चे ने जन्म लिया और उसका नाम डिसाइड करना है तो पूरे घर वाले परेशान होते हैं कि क्या नाम रखें, वैसे ही प्रोडक्ट का क्या नाम रखें ये डिसाइड करना सबसे मुश्किल काम है। तो प्रोडक्ट का नाम सोचते टाइम आपको कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि प्रोडक्ट का नाम सिंपल एंड शॉर्ट होना चाहिए, मतलब कि आसान और छोटा सा, ताकि वो कस्टमर को इजीली याद रह सके। लाइक लक्स, बजाज, डिटॉल, हमाम, ये सारे छोटे छोटे हैं एंड इजी हैं। नेक्स्ट है इजी प्रोनाउंसिएबल, यानी कि बोलने में आसान होना चाहिए आपका नाम, इतना टफ ना हो कि कस्टमर वो नाम बोल ही ना पाए। जैसे कि ये तो बहुत इजी है, टाटा, बाटा, बिरला, बहुत इजी है ये नाम्स, ठीक है। नेम्स हमने इसलिए रखा क्योंकि इजी प्रोनाउंसिएबल होना चाहिए। नेक्स्ट आता है सजेस्टिव। सजेस्टिव का मतलब है कि जो नाम आप अपने प्रोडक्ट का रखने जा रहे हो उसके नाम से ही सुनते ही पता लगना चाहिए कि ये प्रोडक्ट किस चीज़ में यूज़ होगा। जैसे कि पेट सफ़ा, सुनते ही पता लगता है कि पेट की सफाई करने वाला। उजाला, सुनते ही लगता है कि ये कपड़ों को या किसी भी चीज़ को उजाला दे सकता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है डिस्टिंक्टिव, जो कि बहुत ज़रूरी है नाम डिसाइड करने के टाइम। आपके प्रोडक्ट का नाम सबसे अलग होना चाहिए। मार्केट में हज़ारों प्रोडक्ट हैं, तो आपको अगर अपनी अलग पहचान बनानी है तो नेम बिल्कुल डिफरेंट होना चाहिए, वरना कस्टमर कंफ्यूज हो जाएगा कि आपका प्रोडक्ट कौन सा है और दूसरे वाले का प्रोडक्ट कौन सा है, ठीक है। अब आता है कॉन्सेप्ट कि branding करनी ज़रूरी क्यों है, क्यों ज़रूरी है इतना तामझाम करने की? इसीलिए क्योंकि ये दोनों के लिए फ़ायदेमंद है, सेलर के लिए भी और कस्टमर के लिए भी। सेलर के लिए क्यों फ़ायदेमंद है या मार्केटर के लिए? क्योंकि ये प्रोडक्ट की एक अलग पहचान बना देता है, ठीक है। नया प्रोडक्ट आया, उसका नाम आपने अलग रखा है तो कस्टमर के माइंड में अलग से आपके प्रोडक्ट की पहचान बन जाएगी। दूसरा फ़ायदा इजी एडवर्टाइजिंग। एडवर्टाइजिंग में आप अपने प्रोडक्ट का नाम दे सकोगे तो ईजीली ऐड भी करनी हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट है इंट्रोड्यूसिंग न्यू प्रोडक्ट। जब भी मार्केट में नया प्रोडक्ट लॉन्च होता है तो उसका नाम सबसे ज़्यादा बोला जाता है। क्यों बोला जाता है? ताकि कस्टमर को पहचान हो जाए कि मार्केट में इस नाम का भी कोई प्रोडक्ट एग्जिस्ट करता है, ठीक है। तो ये कस्टमर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बेनिफिशियल है एंड मार्केटर के भी। Now toward the customer, customer के लिए branding क्यों ज़रूरी है? क्योंकि ये इंश्योर करता है क्वालिटी, मतलब कि अगर अच्छा ब्रांड है तो कस्टमर को गारंटी होगी कि ये क्वालिटी अच्छी होगी, इस प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी होगी। जैसे रिबॉक है, नाइक है, हम मानते हैं कि ये अच्छी कंपनीज़ हैं, इनके शूज़ अच्छे होंगे। एप्पल है, हम मानते हैं कि एप्पल की कंपनी अच्छी है तो उनका ब्रांड अच्छे होने की वजह से क्वालिटी भी अच्छी होगी, हम ऐसा मानते हैं, ठीक है। तो क्वालिटी की गारंटी ये देता है। नेक्स्ट है सेटिस्फाइंग स्टेटस सिंबल। ये आपकी जो स्टेटस सिंबल बनाने की इच्छा है उसको सेटिस्फाई करता है, क्योंकि अगर आपके पास मर्सिडीज़ है तो आपका स्टेटस बड़ा अच्छा होगा, सब सोचेंगे बड़ा पैसे वाला है, ठीक है। तो ये सारे बेनिफिट्स हैं जो हम branding के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं।
यस, नेक्स्ट जो हम कर रहे हैं packaging के बाद, that is labelling. Labelling का मतलब क्या होता है? ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कि हम प्रोडक्ट के ऊपर लेबल लगाते हैं। लेबल का मतलब प्रोडक्ट के ऊपर एक स्लिप लगा दी जाती है जिसके ऊपर उसके नेम के बारे में और बाकी जानकारी दी जाती है, ठीक है। तो लेबल कितने टाइप के होते हैं पहले ये पता होना चाहिए। Kinds of label, first is brand label. Brand label का मतलब होता है कि प्रोडक्ट के ऊपर ना सिर्फ जो लेबल लगा है उस पर सिर्फ उसका नाम लिखा होता है, इसके अलावा कुछ भी नहीं, ठीक है। जैसे कि ये प्रोडक्ट है, इस पर सिर्फ स्काई बैग्स लिखा हुआ है, तो ये क्या है? ब्रांड लेबल, यानी एक ऐसा लेबल जिसपे सिर्फ क्या है, उसका नेम लिखा हुआ है और कुछ भी नहीं। नेक्स्ट आता है ग्रेड लेबल। ग्रेड लेबल का मतलब होता है कि हम प्रोडक्ट की क्वालिटी बताते हैं कि ये जो प्रोडक्ट है इसके अंदर क्या खास है। जैसे कि ये हिमालय का हेयर शैम्पू है जिसके ऊपर लिखा है एंटी हेयर फॉल, तो ये जो हिमालय लिखा था ये तो इसका क्या था, ब्रांड लेबल के नाम दिया हुआ है, लेकिन ब्रांड के साथ साथ क्या दे दिया, ग्रेड लेबल, यानी बता दिया कि ये ऐसा शैम्पू है जो एंटी हेयर फॉल है, यानी इसकी क्वालिटी ये है, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास डिस्ट्रिक्टिव लेबल। डिस्ट्रिक्टिव लेबल का मतलब होता है कि आपके पास जैसे कि ये प्रोडक्ट है, इसके बैक साइड पर सब कुछ मेंशन होता है कि ये कब बना, मैन्युफैक्चरिंग क्या है, एक्सपायरिंग क्या है, एमआरपी क्या है, किस तरीके से इसको बनाया जाता है, इसकी रेसिपी क्या है, वो सारी चीज़ें इस पर बताई गई हैं। तो जहाँ डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन होती है वो डिस्क्रिप्टिव लेबल होता है, ठीक है। तो ये तीन तरह के लेबल्स होते हैं। अब मुझे एक बात बताइए, लेबल की ज़रूरत क्यों पड़ी? क्योंकि अगर प्रोडक्ट के ऊपर लेबल ही नहीं होगा तो कैसे पता चलेगा कि वो प्रोडक्ट क्या है। जैसे कि सपोज करते हैं कि इसके इस साइड पर जैसे नेम नहीं लिखा, कुछ भी नहीं लिखा, तो क्या आप मुझे बता सकते हैं कि ये किस चीज़ का प्रोडक्ट है, किस कंपनी का है या ये क्या है? मुश्किल है ना। लेकिन अगर मैं आपको ऐसे दिखा दूं प्रोडक्ट के ऊपर लेबल कि ये नेम है, ब्रांड का नेम है, रेसिपी है, सब कुछ बताया हुआ है, तो ये क्या फ़ायदा हो गया ना आपको। तो इसीलिए लेबलिंग की जाती है प्रोडक्ट के ऊपर, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा packaging. packaging क्या होती है कि प्रोडक्ट जो भी हमने बनाया है उसको जिस कंटेनर में डाला जाता है उस कंटेनर को हम पैकेट कहते हैं, ठीक है। और उस पैकेट को बनाने का जो प्रोसेस होता है उसे हम packaging कहते हैं। देखिए जहाँ पर भी आपको I N G दिखेगा वो हमेशा प्रोसेस होगा, ठीक है। तो ये क्या है, प्रोसेस है packaging बनाने का, पैकेट बनाने का। तो packaging के क्या फंक्शन है? पहला फंक्शन प्रोडक्ट की आइडेंटिफिकेशन करवा देता है, मतलब कि आपको बता देता है कि ये प्रोडक्ट जो है कौन सी कंपनी का है, ठीक है। पैकेट अगर नहीं होगा तो पैकेट नहीं होगा तो चीज़ें ऐसी ही खाली पड़ी रहेंगी, जैसे कि खुली दाल मिलती है, खुले मसाले मिलते हैं, आपने देखा होगा उनके ऊपर कुछ नाम नहीं होता है, तो वो ख़रीदने में भी थोड़ा रिस्की लगता है, हमें लगता है कि पता नहीं क्वालिटी कैसी होगी। तो packaging क्या करती है कि प्रोडक्ट की आइडेंटिफिकेशन करती है और क्वालिटी की गारंटी दे देती है। नेक्स्ट फंक्शन क्या है कि ये प्रोडक्ट की प्रोटेक्शन करती है, मतलब कि जैसे कि आपने देखा कि ये प्रोडक्ट है, ठीक है, इस प्रोडक्ट के अंदर किस तरीके से होता है ये? आपको इस तरीके से ऐसे क्यों मिलता है, फिर उसके ऊपर ये करके क्यों मिलता है? ताकि इस पर क्या ना लगे, धूल, मिट्टी, जर्म्स, और ये सील ना जाए। सील ना समझते हो, वेट हो जाते हैं, ये वो ना हो जाए, तो इसीलिए ये प्रोडक्ट की प्रोटेक्शन में हेल्प करता है, उसे खराब होने से बचाता है। नेक्स्ट, प्रोडक्ट की प्रमोशन करता है। जितना अच्छा packaging होगा आप उसकी तरफ उतने अट्रैक्ट होंगे। कई बार ऐसा होता है कि कोई प्रोडक्ट आप खरीदना नहीं चाहते, लेकिन उसकी packaging इतनी अट्रैक्टिव होती है कि आप उसको देख के बस उसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाते हो और उस ना चाहते हुए भी उस प्रोडक्ट को खरीद लेते हो कि यार इसकी packaging तो बड़ी अच्छी है, एक बार खरीद के देखें क्या है वो। ठीक है, तो ये प्रोडक्ट की प्रमोशन में हेल्प करता है। नेक्स्ट है कन्वीनियंस। कन्वीनियंस का मतलब होता है कि प्रोडक्ट को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना आसान हो जाता है। जैसे आपने देखा है, अगर आपको ऑयल या मिल्क पैकेट्स में ना दिया जाए तो कैसे लाएंगे आप, मुश्किल हो जाएगा ना घर तक उसे लेकर आना। तो इसीलिए उनको packaging में डाला जाता है, पैकेज में डाला जाता है। क्लियर है? तो ये सारे इसके फंक्शंस हैं। अब देखिए फंक्शंस तो आपको मैंने बता दिए, समझा दिए, बुक से भी कर लोगे, मगर याद कैसे करें, इसके लिए एक छोटी सी ट्रिक आपको बताती हूँ। प्रोडक्ट आइडेंटिफाई, इसके लिए देखिए मैंने एक छोटा सा फनी सा कॉन्सेप्ट बनाया है कि एक एसपी, सॉरी, एक इंस्पेक्टर है, ठीक है, वो क्या करते हैं, क्रिमिनल को, उन्होंने क्राइम होता देखा और उस क्रिमिनल के खिलाफ एक उनके पास चश्मदीद गवाह था, उन्होंने उस गवाह को क्या किया, आइडेंटिफाई किया, ठीक है, आइडेंटिफाई करके उसे प्रोटेक्शन दी कि एक अच्छी जगह पे उसे रखा, प्रोटेक्शन दी, अच्छी जगह रखा ताकि क्रिमिनल उसे पकड़ ना सके, उसे मार ना दे। और वो उस जगह पर बहुत कन्वीनियंट था, यानी कि बहुत आराम से रहा। और इस सारी काम कारनामे के बाद फाइनली उस इंस्पेक्टर को प्रमोशन मिल गई। ठीक है, ये एक छोटी सी कहानी मैंने डेवलप की है। अब देखिए इन सबके आगे प्रोडक्ट तो कॉमन है, प्रोडक्ट प्रोडक्ट प्रोडक्ट, आपको सिर्फ आगे क्या ऐड करना है, identification, protection, promotion and convenient. है ना कितना इजी कि एक इंस्पेक्टर ने आइडेंटिफाई करके उसको प्रोटेक्ट किया, प्रोडक्ट करके कन्वीनियंट प्लेस पे रखा, जिसकी वजह से उसकी प्रमोशन हो गई। है ना, देखिए कितना इजी। इसको याद करने के लिए भी मैं आपको बता देती हूँ। आप सबने जीटीपी सुना होगा, है ना, जीडीपी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, लेकिन यहाँ हमें जीटीपी नहीं करना, हमें जीडीबी याद रखना है। G for grade, D for description, B for brand, हो गया ना जीडीबी। आपको आराम से याद हो जाएगा कि लेबलिंग के काइंड्स कौन से हैं। ठीक है, फंक्शंस भी आपको इजीली याद हो जाएंगे। ठीक है जी, नेक्स्ट चलते हैं हम लेवल्स ऑफ packaging पर। लेवल्स ऑफ packaging का मतलब कि जब आप पैकेट कर बनाते हो किसी भी प्रोडक्ट के लिए तो वो किन किन लेवल से होकर गुजरता है। एक product primary, secondary and transportation three level से होकर गुजरता है। आपको मैं प्रोडक्ट दिखाऊंगी तो ज़्यादा अच्छे से याद हो जाएगा। पहले हम बात करते हैं प्राइमरी प्रोडक्ट की। प्राइमरी प्रोडक्ट या प्राइमरी packaging का मतलब होता है कि वो वाला पैकेट जो प्रोडक्ट के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट में है, मतलब कि जिसमें एक्चुअली प्रोडक्ट डाला गया है। जैसे कि ये क्रीम, इस क्रीम की ये जो ट्यूब है, ट्यूब के अंदर हमने प्रोडक्ट को डाला है, तो जो क्रीम है और जो ये ट्यूब है, इन दोनों का कांटेक्ट हो रहा है, डायरेक्ट कांटेक्ट हो रहा है, एक दूसरे को टच हो रहे हैं ये, तो ये प्राइमरी packaging थी, ये ट्यूब प्राइमरी packaging थी। सेकेंडरी packaging का मतलब होता है कि जब आप जो आपने प्राइमरी पैकेट किया है उसके ऊपर भी एक और पैकेट लगा दो, जैसे कि इसको मैंने इसके अंदर डाल दिया, ठीक है, तो ये कौन सा हो गया, सेकेंडरी packaging, जो इसके बाहर का है, ठीक है। एंड ट्रांसपोर्टेशन मतलब अगर मैं ऐसी सौ ट्यूब्स उठाकर एक जगह से दूसरी जगह ले जाना चाहूँ तो हाथ में ले जाना तो मुश्किल है, ठीक है, तो मैं क्या करूँगी, इन सबको एक के ऊपर एक के ऊपर एक ऐसे रख के बंडल बना दूंगी, एक बॉक्स में रख लूँगी और फिर उसे उठाकर ले जाऊँगी, तो वो क्या हो जाएगा, ट्रांसपोर्टेशन packaging. क्लियर है? तो यही हमारा कॉन्सेप्ट था product mix का, जो यहाँ ख़त्म हो गया है। अब product mix के अंदर एक चीज़ और छोटी सी ट्रिक आप समझ लीजिए, product mix में क्या क्या आता है, कैसे याद करना है, branding, packaging, labelling, ऐसे है ना। आप सभी ने बीपीएल तो सुना ही होगा, सुना है ना, बिलो पॉवर्टी लाइन, लेकिन यहाँ बीपीएल का मतलब पता है क्या है, branding, packaging, labelling. हो गया ना इजीली याद कि product mix के अंदर क्या चीज़ें होती हैं, बीपीएल होता है। तो इस तरह के अगर शॉर्ट ट्रिक्स आप खुद भी बना सकते हैं जिससे आपको थ्योरी याद करना आसान हो जाए, क्योंकि बिजनेस में मेन दिक्कत यही है कि पॉइंट्स बहुत सारे होते हैं और लर्न करना मुश्किल होता है, ठीक है। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है प्लीज़ मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। मैं बहुत थैंकफुल हूँ उनकी जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है। एंड लाइक कीजिए वीडियो को, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। And thank you from my side.